हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और Redmi K20 Pro के लिए और काफ़ी सारे और Xiaomi phones के लिए जो है लेटेस्ट Miuitn ROM के 1.7 का Final Update आ चुका है और उसमें चार अपडेट्स हमें जो है Redmi K20 Pro के लिए मिलते हैं। और जो लास्ट वाला अपडेट है 12.5 के बीटा वर्जन का, वो मैंने यहाँ पर इंस्टॉल कर रखा है। और एक और अपडेट का रिव्यू आएगा, वो होगा 13.0.8 स्टेबल बिल्ड। ये बीटा वर्जन है तो उसके ऊपर मैंने रिव्यू किया है, अभी इस वीडियो के अंदर कर दूंगा, तो यहाँ पे जो है उस वीडियो का वेट ज़रूर से कर लेना। अब सबसे पहले बात करेंगे चेंज लॉग की, तो ये आपको चेंज लॉग मिल जाएगा जो कि आप यहाँ पे क्लियरली चेक कर सकते हो वीडियो को पॉज करके। सबसे पहले बात करेंगे सेटिंग्स की, और ये है माई डिवाइस पेज, और यहाँ पर आपको मिलता है Miuitn के 1.7 का लोगो, और यहाँ पे MIUI version आपको मिलता है 12.5, और अभी मैं 21.11.24 बीटा यूज कर रहा हूँ। अगर आप ऑल स्पेक्स के अंदर आओगे तो यहाँ पे सिक्स जी बी मेमोरी एक्सटेंशन वगैरह नहीं मिलता क्योंकि ये एंड्रॉइड 11 बेस्ड है एज यू कैन सी। और आपको जो एंड्रॉइड सिक्योरिटी अपडेट मिलता है वो भी फिफ्थ मंथ ऑफ 2021 का आपको मिलेगा। एंड अगर आप देखोगे तो पर्फ का कर्नल आपको रोम के अंदर एज इट इज मिल जाता है। अब मैं अगर फीचर्स आपको बताऊं तो क्या कुछ मिलता है, ज्यादा बड़े चेंजेस आपको नहीं मिलते, छोटे छोटे हैं, वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। लाइक डिस्प्ले के अंदर आपको एंटी फ्लिकर मोड मिलेगा और ए आई इमेज इंजन के अंदर ये वाले ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। उसके बाद साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आपको यहाँ पर साउंड इफेक्ट्स मिलेगा जिसमें हाईफाई ऑडियो का ऑप्शन मिलता है। And notification and control centre के अंदर Miui 12.5 का ही कंट्रोल सेंटर मिलेगा। ये स्टेटस बार के ऑप्शंस हैं। उसके बाद होम स्क्रीन के अंदर ये आपको लेटेस्ट MIUI का सिस्टम लॉन्चर मिलता है जिसमें ट्रू iOS के रिसेंट्स आपको मिलेंगे जो हमने 1.7 अपडेट के अंदर ऑलरेडी डिस्कस कर रखे हैं, तो वही सारी कस्टमाइजेशंस हैं। और अगर आप यहाँ पर पूछना चाहते हो कि आपको यहाँ पर FOD के आइकॉन्स की कस्टमाइजेशन मिलती है तो यहाँ पे कोई भी कस्टमाइजेशन एक्स्ट्रा नहीं मिलती, सब कुछ सेम स्टॉक वाला आपको मिलेगा। एडिशनली अगर आप देखना चाहते हो तो कोई नया चेंज नहीं मिलता, इवन स्क्रीन रिकॉर्डर भी आपको नहीं मिलेगा, तो उसको आप MIUI system updates group से यहाँ पर डाउनलोड कर लेना। वीडियो टूल बॉक्स का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा, टैब प्लस है और MIUI लैब का ऑप्शन मिलता है जिसमें AI प्रीलोडिंग है। तो बेसिकली ये जो रोम है ये आपको चाइना से लेटेस्ट जो लास्ट हमें बीटा वर्जन मिलता है ना K20 Pro का, उसके ऊपर बेस्ड मिल जाती है। अब रोम के अंदर जो स्टॉक कैमरा हमें मिलता है वो MIUI का ही कैमरा है, और यहाँ पर वीडियो आप देखोगे तो फोर के सिक्सटी एफ पी एस का ऑप्शन है और अल्ट्रा वाइड आपका वर्किंग है, टू एक्स वर्किंग है। मोर के अंदर आप देखोगे तो ये मोड्स आपको मिलेंगे, इवन स्लो मोशन वीडियोस भी आप यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हो। और अगर आप एल एम सी 8.4 को भी यहाँ पर ट्राई करना चाहते हो तो उसके अंदर भी ऑलमोस्ट सभी फीचर्स आपके वर्किंग है। आप यहाँ पर स्लो मोशन वीडियोस भी वन बाई एट एक्स तक रिकॉर्ड कर सकते हो और इवन आपका टू एक्स और अल्ट्रा वाइड यहाँ पर भी वर्क कर रहा है। और इस कैमरा को डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर जो है जी कैम अपडेट्स वाली प्लेलिस्ट को एक्सप्लोर करना होगा, वहां पर वीडियो वो आपको मिल जाएगी। अब स्मूथनेस की बात करेंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये लेटेस्ट मॉडेड आपको सिस्टम लॉन्चर मिलता है जिसमें ट्रू iOS के आपको रिसेंट्स मिलते हैं। और अगर आप देखोगे तो कुछ इस तरीके से ऐप ओपनिंग या फिर क्लोजिंग एनिमेशंस आपको मिल जाएंगे जो कि काफी स्मूथ है।
एंड इनमें कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली। इवन थोड़ा सा रिस्पॉन्स भी आपको फास्ट ही देखने को मिलता है। एंड एक चीज़ आप और नोटिस करना, यहाँ पर आपको जो है यहाँ पे जो क्लॉक है इसके साथ में मिड डे लिखा हुआ देखने को मिलेगा। समटाइम्स आपको आफ्टरनून अकॉर्डिंग टू डिपेंड करता है डे के ऊपर, तो यहाँ पर आपको जो है वो चीज़ मिल जाती है। नाइट का ऑप्शन भी आता है, इवनिंग का भी आता है। तो यहाँ पे अगर आप ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की स्पीड देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग मिलती है। और यहाँ पे जो ऑप्टिमाइजेशन है in terms of RAM management वो भी आप क्लियरली यहाँ पे नोटिस कर सकते हो। कोई भी ऐप हमें रैम के बाहर देखने को नहीं मिलता, इतने ऐप्स हमने ओपन कर रखे हैं, सब के सब रैम के साथ में मिल जाते हैं, यानी कि रैम मैनेजमेंट काफ़ी बढ़िया आपको मिलता है। और ये ट्रू रिसेंट्स आपको मिल जाते हैं आईओएस के। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो स्वाइपिंग अप में भी आपको सेम एनिमेशन मिलता है जो हमें यहाँ पर जो है प्रीवियस 1.7 अपडेट के अंदर मिलता था। बट एक बग यहाँ पे आप नोटिस कर सकते हो, वो आपको मिलेगा यहाँ पे जो आपके आइकॉन्स है ना, जो एप्लीकेशन का, वो मिस हो जाता है। अगर आप अभी देखोगे तो यहाँ पे अभी शो कर रहा है। समटाइम्स थोड़े ग्लिचेस आपको फेस करने पड़ सकते हैं इस सिस्टम लॉन्चर के अंदर। अब स्टार्टिंग करेंगे डिवाइस के सर्टिफिकेशन से, तो आपका जो डिवाइस है वो नॉट सर्टिफाइड मिलेगा बिकॉज रोम आपको चाइना बेस्ड मिलती है और नया ऐप वॉल्ट और नया विजेट स्टोर भी आपको यहाँ पर डेफिनेटली मिलेगा। अगर आप DRM इन्फो के अंदर आते हो तो वाइड वाइन L3 आपको मिलेगा। एंड इसका जो मॉड्यूल है वो मैंने आपको MIUI Pro ROM के लेटेस्ट अपडेट के अंदर शेयर किया था, उसको आप ट्राई कर सकते हो, होपफुली वो आपका यहाँ पर वर्क करेगा और वाइड वाइन L1 आपको मिल जाएगा। वह यहाँ पे वाइल्ड लाइफ टेस्ट के स्कोर्स आप चेकआउट कर सकते हो, गेम टर्बो मैंने ऐड कर रखा है एंड ये आपको गीक बेंच 5 के स्कोर्स मिलते हैं। एंड गेम टर्बो का जो लेआउट है वो आपको ये वाला देखने को मिल जाएगा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं चार्जिंग स्पीड की, तो ये आपको चार्जिंग स्पीड मिलती है। मैंने 33 वॉट से यहाँ पे चार्जिंग की। चार्जिंग के टाइम में कोई मेजर हीटिंग इश्यूज आपको नहीं मिलने वाले और ये काफ़ी अच्छी बात है। और अगर आप रोम को नॉर्मली यूज़ करना चाहते हो, वैसे ये जो कंजप्शन है ना वो थोड़ा सा हैवी भी यहाँ पे है, तो मिक्स्ड ही कंजप्शन है, ऑलमोस्ट 13% पर आवर के आसपास एक्टिव ड्रेन है, आइडल ड्रेन 0.44% पर आवर के आसपास, और जो डीप स्लीप है वो आपका वर्किंग है। ये सीपीयू थ्रॉटलिंग का ग्राफ है, 93% तक आपका सीपीयू थ्रॉटल होता है। मैक्सिमम GIPS है 1,91,000 के आसपास और एवरेज है 1,83,000 के आसपास। और प्रीवियस अपडेट में हमें जो है फोटोज ऐप की स्पूफिंग मिल रही थी, बट इसके अंदर जो है वो रिमूव हो चुकी है। एंड आपका जो फोटोज ऐप है ना वो भी यहाँ पर क्रैश कर जाता है समटाइम्स, तो ये आपको यहाँ पर स्पूफिंग वगैरह का ऑप्शन नहीं मिलेगा। एंड कुछ आपको यहाँ पर बग्स वगैरह यहाँ पर सिस्टम लॉन्चर के रिगार्डिंग भी मिल सकते हैं। और अगर मैं गेमिंग की बात करूं तो ये रोम पर्सनली रिकमेंडेड है आपको गेमिंग के लिए। एंड यहाँ पर जो ऑप्टिमाइजेशन है, जो स्मूथनेस आपको मिलती है ना BGMI के अंदर, वो काफ़ी तगड़ी है। अब एक चीज़ यहाँ पर K20 Pro के साथ ये है कि अगर आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग से यहाँ पर जो है गेमिंग करना चाहते हो तब आपको जो रिस्पॉन्सिवनेस है ना वो थोड़ी कम मिलती है, क्योंकि भाई सीपीयू के ऊपर ज्यादा यहाँ पर जो है लोड पड़ता है और वो थोड़ा थ्रॉटल भी करता है, तो वो चीज आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर यहाँ पर मे भी नोटिस हो सकती है। बट इन जनरल अगर आप नॉर्मली यहाँ पर गेमिंग करना चाहते हो, स्क्रीन रिकॉर्डिंग का कोई लफड़ा ही नहीं है, तो यहाँ पे आपको जो है काफी तगड़ी ऑप्टिमाइजेशन मिल जाती है। जो टच रिस्पॉन्स है, जो स्मूथनेस है, वो काफी एक नंबर आपको मिलती है एंड्रॉइड 11 की वजह से में भी, और यहाँ पर जो ऑप्टिमाइजेशन है ना रोम की वो भी काफी अच्छी आपको मिलेगी। तो गेमिंग के लिए ये जो रोम है पर्सनली रिकमेंडेड है और जो परफॉर्मेंस है वो आपको जबरदस्त यहाँ पर देखने को मिलती है। तो इस रोम को आप 1.7 से भी बेटर मान सकते हो, जो आपको मैंने प्रीवियस अपडेट बताया था, क्योंकि उसके अंदर थोड़ा सा समटाइम्स यहाँ पर फ्रेम ड्रॉप होता है, क्योंकि 53 वगैरह के अंदर मैंने उसको नोटिस किया था, बट इसके अंदर मेरे को वो इशू नहीं मिला एंड जो परफॉर्मेंस है वो काफी कंसिस्टेंट फील हो रही थी मेरे को। और ये चीज आप नोटिस करोगे जब आप इसको इंस्टॉल करके गेमिंग करोगे। एंड उसके साथ आपको 13.0.8 का भी रिव्यू मैं देने की कोशिश करूंगा। बट अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो भाई प्लीज सब्सक्राइब करके जाना और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।